एक बार की बात है, विलोब्रुक के विचित्र गांव में रहस्य और फुसफुसाती कहानियों में डूबी एक पुरानी हवेली थी। मूनस्टोन मैनर अपनी आईवी आच्छादित दीवारों और ऊंचे बुर्जों के साथ गांव पर छाया डालता है। किंवदंती थी कि जागीर पर इसके पूर्व मालिक सन की लॉर्ड मोंटगोमरी मूनस्टोन का भूत सवार था। डरावनी कहानियों के बावजूद साहसी बच्चों का एक समूह, लुसी, सैम, एमिली और जैक, निडर थे। वे मूनस्टोन मनोर के रहस्य को हमेशा के लिए सुलझाने के लिए दृढ़ थे। एक धुंधली शाम फ्लैशलाइट और बहादुरी से लैस चार दोस्त पुरानी हवेली में चले गए। जब वे एक के बाद एक कमरों की खोजबीन कर रहे थे तो उनके पैरों के नीचे लकड़ी के फर्श चरमरा रहे थे। प्रत्येक कमरा धूल भरे फर्नीचर और भूले हुए खजानों से भरा हुआ था। अचानक गलियारे में एक ठंडी हवा चली, जिससे उनकी फ्लैश लाइटें बुझ गईं और वे अंधेरे में डूब गईं। दिल की धड़कन तेज हो गई। लुसी फुसफुसाई, क्या तुमने सुना? इससे पहले कि कोई प्रतिक्रिया दे पाता, जागीर की गहराइयों से एक धीमी आवाज गूंज उठी।
मूनस्टोन मनोर की शांति को भंग करने का साहस कौन करता है? ये उफान मार गया।
इससे पहले कि सैम आगे बढ़ता, बच्चे घबराए हुए नजरों से देखते, उसकी आवाज स्थिर होती।
हम कोई नुकसान नहीं पहुंचाना है सर। हम यहां सिर्फ इस जगह के रहस्यों के पीछे की सच्चाई को उजागर करने के लिए आए हैं।
आवाज के जवाब देने से पहले एक क्षण का मौन था, इस बार नरम।
युवाओं, आप बहादुर हैं। कुछ ही लोग वहां जाने की हिम्मत करते हैं जहां परछाइयां रहती हैं। लेकिन सावधान रहें, क्योंकि अतीत में दबे रहस्य शायद उजागर नहीं होना चाहेंगे।
निडर होकर बच्चे हवेली के अंदर तक डरावनी आवाज का पीछा करते हुए आगे बढ़ते रहे। रास्ते में उन्होंने छिपे हुए मार्गों और गुप्त डिब्बों की खोज की, जिनमें से प्रत्येक में मूनस्टोन मैनर के रहस्यमय इतिहास का एक टुकड़ा सामने आया। जैसे ही उन्होंने सुरागों को जोड़ा, उन्हें लॉर्ड मॉन्टगोमरी मूनस्टोन की दुखद कहानी के बारे में पता चला। खोए हुए प्यार और विश्वासघात की कहानी जिसने हवेली को पीढ़ियों तक परेशान किया था। आखिरकार वे जागीर के केंद्र में पहुंचे, जहां उन्हें मकड़ी के जालों से ढका एक पुराना संदूक मिला।
कांपते हाथों से उन्होंने इसे खोला और लॉर्ड मूनस्टोन और उनकी प्रेमिका लेडी इसाबेला से संबंधित पत्रों और स्मृति चिन्हों का एक संग्रह प्रकट किया। उस पल में भूतिया आवाज एक बार फिर बोली, अब नरम, लालसा और अफसोस से भरी हुई।
युवाओं, अतीत की परछाइयों में रोशनी लाने के लिए धन्यवाद। मूनस्टोन मैनर को अंततः शांति मिले।
मूनस्टोन मनोर के रहस्यों का आखिरकार पर्दाफाश होने के बाद बच्चे पुरानी हवेली से बाहर आए। उनके दिल रोमांच से भरे हुए थे और दोस्ती और साहस की शक्ति की एक नई समझ थी। और यद्यपि अतीत की फुसफुसाहट हवा में तैर रही थी, वे जानते थे कि उन्होंने सच्चाई को उजागर कर दिया है और विलोब्रुक के इतिहास में एक लंबे समय से भूले हुए अध्याय को बंद कर दिया।